हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Pabbly हिन्दी में। तो आज की हमारे इस वीडियो का टॉपिक है Razorpay में पेमेंट होने पर ऑटोमेटिकली WhatsApp मैसेज सेंड करें। यानी कि हम चाहते हैं कि जब भी हमारे Razorpay अकाउंट पे हमें एक पेमेंट रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली हम पेमेंट करने वाले यूजर को एक WhatsApp मैसेज सेंड करें। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए दोस्तों कि मेरा कोई कस्टमाइज्ड टी शर्ट्स का बिजनेस है और मैं Razorpay का यूज करता हूँ अपने कस्टमर से पेमेंट्स रिसीव करने के लिए, और मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई कस्टमर, जब भी कोई यूजर मुझे Razorpay पे पेमेंट करे तो मैं उसे एक WhatsApp मैसेज सेंड करूँ। अब ये करने के मेरे पास दो तरीके हैं। पहला मैनुअल तरीका कि जब भी कोई Razorpay पे पेमेंट करता है तो Razorpay से उस यूजर की डिटेल्स लेके मैं एक एक करके मैनुअली WhatsApp मैसेज सेंड करूँ। लेकिन बहुत सारे पेमेंट यूजर्स होने के कारण ये प्रोसेस बहुत ही मुश्किल और टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। तो यहाँ पे मैं चुना दूसरा तरीका जो कि एक Automation सेटअप करने का। कैसा Automation? एक इस तरीके का Automation जिससे कि जब भी हमारे Razorpay अकाउंट पे हमें एक पेमेंट रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली पेमेंट करने वाले यूजर को हम एक WhatsApp मैसेज सेंड कर देंगे। लेकिन इस Automation को सेटअप करने में एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, वो ये कि Razorpay और WhatsApp इन दोनों का ही आपस में कोई डायरेक्ट लिंक, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है। तो आज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं जिस सॉफ्टवेयर का यूज करूंगा उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम Razorpay और WhatsApp इन दोनों को ही आपस में लिंक करेंगे, आपस में इंटीग्रेट करेंगे ताकि हम ये Automation सेटअप कर सके। और इस वीडियो में दिखाया जाने वाले Automation की सबसे खास बात यह है दोस्तों कि इस Automation को सेटअप करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी ये पूरा Automation बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए देखते हैं पहले इस Automation का एक रियल टाइम एग्जाम्पल।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये है मेरा Razorpay का पेमेंट पेज। यानी कि जब भी कोई यूज़र इस पेमेंट पेज पे आके यहाँ अपनी डिटेल्स फिल करेगा और यहाँ से पेमेंट करेगा तो ऑटोमेटिकली उसके मेंशन किए गए नंबर पर हम एक WhatsApp मैसेज सेंड कर देंगे। तो चलिए इसे एक बार हम टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक यूज़र की डिटेल्स एंटर कर दी है जिसका नाम है आकाश भेलकर, ईमेल एड्रेस है Akash dot Bhelkar at the rate Gmail dot com, ये उसका phone number, address, pin code और ये टोटल अमाउंट जिस अमाउंट के लिए वो पेमेंट कर रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं पे पे एंड सिलेक्ट करते हैं एक टेस्ट क्रेडिट कार्ड। तो यहाँ पे क्योंकि हम Razorpay के टेस्ट मोड पे है, टेस्ट पेमेंट मोड पे, इसलिए यहाँ पे हम एक टेस्ट क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स एंटर कर रहे हैं। सक्सेस।
तो जी हाँ, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सक्सेसफुली हमने एक पेमेंट कर दिया है अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे। तो दोस्तों चलिए चलते हैं उस यूज़र के जिसकी डिटेल्स अभी अभी हमने एंटर की है, उस यूज़र के नंबर के WhatsApp अकाउंट पे, और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या उस यूज़र के मेंशन किए गए नंबर पर हमें कोई WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हमारे पास ओपन है WhatsApp अकाउंट, और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे हमें एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो गया है एकदम रियल टाइम में, जो कहता है order confirmed, hello Akash Belkar, यानी कि पेमेंट करने वाले यूज़र का name, thank you for shopping with us, your order of personalised T shirt is confirmed, we will confirm the exact date of delivery as soon as your order is shipped, sit back and relax, we have this delivered to you, happy shopping Pabbly. तो दोस्तों अब आप सोचेंगे ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने अपने Razorpay पेमेंट पेज पे पेमेंट करने वाले यूज़र को, अपने कस्टमर को ऑटोमेटिकली पेमेंट करते ही एकदम रियल टाइम में एक WhatsApp मैसेज सेंड कर दिया। तो मैं आपको बता दूं, ये पूरा प्रोसेस, ये पूरा Automation मैंने सेटअप किया है तीन सिंपल स्टेप्स में, जिसमें हमारा फर्स्ट स्टेप है connect Pabbly Connect to Razorpay with the help of webhook URL. यानी कि सबसे पहले हम जाएंगे Pabbly Connect में और वहां से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम Razorpay और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में लिंक करेंगे, आपस में कनेक्ट करेंगे। फिर आती है हमारी सेकंड स्टेप, जो है collect the data from Razorpay in Pabbly Connect. तो हमारी सेकंड स्टेप के लिए हम जाएंगे अपने Razorpay अकाउंट के उस पेमेंट पेज पे जो हमने क्रिएट किया है पेमेंट रिसीव करने के लिए, और उस पेमेंट पेज पे एक टेस्ट पेमेंट करेंगे एक डेमो यूज़र के साथ, ताकि हम उस पेमेंट का जो डेटा है, उस यूज़र का जो डेटा है वो Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। फिर आती है हमारी थर्ड स्टेप, जो है send the same data to Wati for sending message on WhatsApp. तो दोस्तों WhatsApp हमें डायरेक्टली मैसेज सेंड करने की परमिशन नहीं देता, तो इसलिए इस वीडियो में हम वाटी का यूज़ करेंगे, जो कि WhatsApp का एक ऑफिशियल एपीआई सॉफ्टवेयर है, जिसकी हेल्प से हम चाहे तो अपने यूज़र्स को WhatsApp मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो हमारी थर्ड स्टेप में जो डेटा हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया है Razorpay से, उस सेम डेटा को हम सेंड करेंगे वाटी को, ताकि हम वाटी की हेल्प से अपने पेमेंट करने वाले यूज़र्स को ऑटोमेटिकली WhatsApp मैसेजेस सेंड कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी फर्स्ट स्टेप और चलते हैं Pabbly Connect पे। तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ब्राउजर में और यहाँ एंटर करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com, sorry. तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ब्राउजर में और यहाँ एंटर करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Pabbly dot com पे जाती ही हम जाएंगे प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। यहाँ हमें दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, एक है साइन इन, दूसरा है साइन अप फ्री। क्योंकि मेरा Pabbly Connect पे ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं करता हूँ साइन इन। आप साइन अप फ्री पे क्लिक करके दो मिनट पे अपना Pabbly Connect पे फ्री अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ कनेक्ट के नीचे क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे।
एक्सेस नाउ पे क्लिक करती दोस्तों ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का डैशबोर्ड। यहाँ हमें एक ऑप्शन दिख रहा है क्रिएट वर्कफ्लो का, हम क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और अभी हमसे पूछ रहा है इस वर्कफ्लो का नाम। तो मैं इस वर्कफ्लो का नाम दे देता हूँ Razorpay to WhatsApp, Razorpay to WhatsApp और क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब हमें यहाँ पे दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, एक है ट्रिगर, दूसरा है एक्शन। तो आप, आप मुझसे पूछेंगे कि ये ट्रिगर और एक्शंस क्या है। तो ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो दो कॉन्सेप्ट्स है, वो दो प्रिंसिपल्स है जिसकी बेसिस पे ये पूरा Automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। तो आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस में जब भी हमें Razorpay पे एक पेमेंट रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली पेमेंट करने वाले यूज़र को WhatsApp मैसेज सेंड करे। तो चलिए पहले चलते हैं हम अपने ट्रिगर विंडो पे और यहाँ चूज ऐप्स में सर्च करते हैं आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है Razorpay, Razorpay and then ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर इवेंट। तो हमें यहाँ पे कई सारे ट्रिगर इवेंट्स दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जिस ट्रिगर इवेंट का यूज़ हम आज इस वीडियो में करेंगे वो है पेमेंट कैप्चर्ड, यानी कि हम चाहते हैं कि जब भी हमारे Razorpay अकाउंट पे एक नया पेमेंट कैप्चर हो तो Razorpay हमें उस पेमेंट की डिटेल्स सेंड करे Pabbly Connect पे। तो अपना ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करते ही Pabbly Connect ने दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। अब इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम Razorpay और Pabbly Connect इन दोनों को आपस में लिंक करेंगे, आपस में कनेक्ट करेंगे। और ये पूरा प्रोसेस हम कैसे करेंगे ये देखते हैं हम इसके नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस पे। तो यहाँ लिखा है log in to your Razorpay dashboard and navigate to settings webhooks. तो बेसिकली ये हमसे कह रहा है कि हम अपने Razorpay अकाउंट के डैशबोर्ड पे जाए, फिर जाए सेटिंग्स पे और फिर जाए वेबहुक्स पे। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली चलते हैं अपने Razorpay अकाउंट के डैशबोर्ड पे और वही चल के देखते हैं कि ये पूरा प्रोसेस जो है कैसे सेटअप होगा। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने Razorpay अकाउंट के डैशबोर्ड पे। अब यहाँ लेफ्ट साइड पे मुझे कई सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें कि स्क्रॉल डाउन करते ही मुझे सेकंड लास्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेटिंग्स का। तो मैं, मैं क्लिक करता हूँ सेटिंग्स पे एंड सेटिंग्स पे जाते ही ऊपर को चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से सेकंड ऑप्शन है वेबहुक्स का। तो मैं फिर क्लिक करता हूँ वेबहुक्स पे। वेबहुक्स पे क्लिक करती दोस्तों यहाँ पे मुझे इस अपने Razorpay अकाउंट पे दिए गए ऐड किए गए सभी वेबहुक यूआरएल्स दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ राइट साइड पे मुझे एक ऑप्शन दिखाई देता है ऐड न्यू वेबहुक्स का। तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ ऐड न्यू वेबहुक पे एंड देन अब यहाँ ये मुझसे पूछ रहा है वेबहुक यूआरएल। तो दोस्तों जो वेबहुक यूआरएल हमें Pabbly Connect ने दिया था उस सेम वेबहुक यूआरएल को अब हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो हम अपने Pabbly Connect अकाउंट से इस वेबहुक यूआरएल को करते हैं यहाँ कॉपी एंड then अपने Razorpay अकाउंट पे यहाँ पे करते हैं इसे पेस्ट। इसके बाद सीक्रेट और अलर्ट ईमेल्स, इन दोनों को ही मैं ब्लैंक छोड़ता हूँ, फिलहाल के लिए इग्नोर करता हूँ। एंड then जो लास्ट ऑप्शन ये हमसे पूछ रहा है वो है एक्टिव इवेंट, कि किस इवेंट पे Razorpay Pabbly Connect को डेटा, उस पेमेंट की डिटेल्स सेंड करे। तो हम चाहते हैं जब भी एक नया पेमेंट कैप्चर हो तो Razorpay उसका डेटा Pabbly Connect को सेंड करे। तो एक्टिव इवेंट्स में मैंने सिलेक्ट कर लिया है पेमेंट कैप्चर्ड, और अपना एक्टिव इवेंट सिलेक्ट करते ही मैं यहाँ क्लिक करता हूँ क्रिएट वेबहुक पे। तो ये हमें बता रहा है वेबहुक सेव्ड सक्सेसफुली, यानी कि दोस्तों इस प्रोसेस का, इस Automation को सेटअप करने का जो हमारा फर्स्ट स्टेप था, जो था Razorpay और Pabbly Connect, इन दोनों को आपस में कनेक्ट करना, आपस में लिंक करना, वो होता है यहाँ पे कंप्लीट। तो इसके बाद हम आते हैं अपनी सेकेंड स्टेप पे, जो है collect the data from Razorpay in Pabbly Connect. तो सेकेंड स्टेप के लिए हम जाएंगे अपने Razorpay अकाउंट के पेमेंट पेज पे और वहाँ पे हम एक टेस्ट पेमेंट क्रिएट करेंगे ताकि हम उस पेमेंट का डाटा, उस पेमेंट की डिटेल्स अपने Pabbly Connect अकाउंट पे कलेक्ट कर सके। तो चलिए चलते हैं अपने Razorpay अकाउंट के पेमेंट पेज पे। तो यहाँ पे जो हम सेटिंग्स के ऑप्शन में अपने फर्स्ट स्टेप पे आए थे, इसी के कुछ ऊपर हमें इसी रो में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है पेमेंट पेजेस का। तो हम क्लिक करते हैं इस पेमेंट पेजेस के ऑप्शन पे और यहाँ पे मेरा पर्सनलाइज्ड टी शर्ट का एक पेमेंट पेज है। आप चाहे तो यहाँ क्रिएट पेमेंट पेज पे क्लिक करके अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपना Razorpay का पेमेंट पेज क्रिएट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है, तो यहाँ से मैं इस पेमेंट पेज के लिंक को करता हूँ कॉपी एंड then इसे एक न्यू टैब में करता हूँ पेस्ट और ओपन करता हूँ अपने Razorpay अकाउंट के पेमेंट पेज को। तो अपने Razorpay अकाउंट के पेमेंट पेज को ओपन करने के बाद यहाँ पे हम एज अ टेस्ट यूज़र एक डेमो यूज़र के डिटेल्स एंटर करके एक पेमेंट क्रिएट करेंगे, एक टेस्ट पेमेंट क्रिएट करेंगे ताकि उसका डेटा हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। तो यहाँ पे मैं एक टेस्ट यूज़र की डिटेल्स एंटर करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक यूज़र की डिटेल्स एंटर की है जिसका नाम है Nitin Sharma, email address Nitin one two three at the rate Gmail dot com, उसका फ़ोन नंबर, उसका एड्रेस, उसका pin code and total amount payment का। और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ पे पे। Then again test mode से एक test credit card details enter करके यहाँ पे करता हूँ पेमेंट, क्लिक ऑन पे। और क्योंकि हम Razorpay के टेस्ट पेमेंट मोड पे है इसलिए ये हमसे पूछ रहा है कि हम इस पेमेंट को सक्सेस करना चाहते हैं या फेल करना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं ये पेमेंट सक्सेस हो, तो मैं क्लिक करता हूँ सक्सेस पे। एंड जी हाँ, यहाँ पे हमने एक टेस्ट पेमेंट, एक डेमो पेमेंट अपने Razorpay अकाउंट के पेमेंट पेज पे क्रिएट कर ली है। तो चलिए चलते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे दोस्तों, वहाँ चल के देखते हैं कि जो हमने फर्स्ट स्टेप पे अपने Razorpay अकाउंट और Pabbly Connect अकाउंट को आपस में कनेक्ट किया था, लिंक किया था, उसके अकॉर्डिंग इस पेमेंट की जो डिटेल्स है, इस पेमेंट का जो डेटा है वो Pabbly Connect ने रिसीव किया है या नहीं। तो चलिए चलते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे।
और यहाँ रिस्पॉन्स रिसीव के नीचे देख सकते हैं हम दोस्तों कि यहाँ पे हमें कुछ रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है और ये रिस्पॉन्स हमें वही बताता है कि जो अभी अभी हमने पेमेंट क्रिएट की है एक यूज़र की डिटेल से, जिसका यूज़र का नाम है नितिन शर्मा, उसका ईमेल एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, एड्रेस और बाकी सारी डिटेल्स। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे हमने सक्सेसफुली जो अपने Razorpay अकाउंट और Pabbly Connect अकाउंट को कनेक्ट किया था, लिंक किया था वेबहुक से, उसके बाद हमारे Razorpay अकाउंट पे होने वाली पेमेंट की डिटेल्स जो है हमें अपने Pabbly Connect अकाउंट पे रिसीव हो रही है। यानी कि इस प्रोसेस का, इस Automation को सेटअप करने का जो हमारा सेकंड स्टेप था वो भी यहाँ पे हमने सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है, वो भी बहुत ही ईजिली। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने थर्ड और फाइनल स्टेप पे, जो है send the same data to Wati for sending messages on WhatsApp. तो ये जो डेटा हमने अभी कलेक्ट किया है Pabbly Connect पे Razorpay अकाउंट से, इस सेम डेटा को अब हम सेंड करेंगे वाटी को, ताकि हम वाटी के थ्रू WhatsApp मैसेजेस अपने पेमेंट करने वाले यूजर्स को सेंड कर सके। तो चलिए देखते ही हम कैसे करेंगे। तो अब हम वापस आते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे और यहाँ स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाते हैं एक्शन विंडो पे, और एक्शन विंडो पे चूज ऐप्स में सर्च करते हैं हमारा सेकंड एप्लीकेशन जो है वाटी। वाटी सेलेक्ट करते ही हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं अपना एक्शन इवेंट और यहाँ हमें कुछ एक्शन इवेंट्स दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से हम सेलेक्ट करेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेजेस और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। तो इसके बाद दोस्तों ये मुझसे कह रहा है अपना वाटी अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। मैं जाऊंगा ऐड न्यू कनेक्शन पे एंड then ये मुझसे यहाँ पूछ रहा है मेरा API end point Wati account का और एक्सेस टोकन, जो कि हम इसके नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शन में पढ़ सकते हैं, जो कहते हैं navigate to top of your Wati dashboard, click on hamburger icon, then click on API docs to find your API end point. तो ये हमें बेसिकली बता रहा है कि हम अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे जाए और वहाँ जाके कुछ प्रोसेस फॉलो करें अपना API end point और साथ ही साथ एक्सेस टोकन रिसीव करने के लिए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे। तो दोस्तों ये आ गया मैं अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे। अब आप मुझसे पूछेंगे कि मैं अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे कैसे आया, तो मैं आपको बता दूं कि वाटी अकाउंट, उसका इस डैशबोर्ड को एक्सेस करना, उसमें अपना अकाउंट क्रिएट करना, साइन इन करना और वाटी से रिलेटेड सभी प्रोसेसेस की एक डिटेल्ड वीडियो हमने बना के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एज अ लिंक ऐड कर दी है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से उस लिंक पर क्लिक करें, वाटी से रिलेटेड उस वीडियो को, डिटेल्ड वीडियो को देखें, ताकि आप भी जान सके कि मैं अपने वाटी अकाउंट के इस डैशबोर्ड पे कैसे आ चुका हूँ। तो अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे आते ही हमें यहाँ पे ब्रॉडकास्ट के राइट साइड में एक मेनू का ऑप्शन दिखेगा तीन बार्स का, जिस पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे ड्रॉप डाउन में कई सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है एपीआई डॉक्स का। तो मैं क्लिक करता हूँ एपीआई डॉक्स पे एंड एपीआई डॉक्स पर क्लिक करते ही यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है अपना एक्सेस टोकन और साथ ही साथ अपना एपीआई एंड पॉइंट। तो यहाँ से मैं इस एक्सेस टोकन को करता हूँ कॉपी और इसे पेस्ट करता हूँ जाके अपने Pabbly Connect अकाउंट के इस ऑप्शन में जो मुझसे पूछ रहा था मेरा वाटी अकाउंट का एक्सेस टोकन। एंड then वापस करता हूँ इस एपीआई एंड पॉइंट को अपने WhatsApp वाटी अकाउंट से कॉपी एंड then इसे पेस्ट करता हूँ Pabbly Connect पे। तो दोस्तों, जैसे कि आपको इस वीडियो के पहले मैंने बताया था और एक बार फिर से बता दूं कि WhatsApp हमें डायरेक्टली मैसेज सेंड करने की परमिशन नहीं देता, इसलिए इस वीडियो में हम वाटी का यूज़ कर रहे हैं जो का जो कि सॉरी एक WhatsApp की ऑफिशियल एपीआई सॉफ्टवेयर है। तो अपने वाटी अकाउंट से एक्सेस टोकन और एपीआई एंड पॉइंट इन दोनों को ही कॉपी करके अपने Pabbly Connect अकाउंट में पेस्ट करने के बाद हम यहाँ क्लिक करते हैं सेव पे एंड then connect करते हैं अपना वाटी अकाउंट अपने Pabbly Connect अकाउंट के साथ। इसके बाद ये मुझसे पूछ रहा है WhatsApp नंबर। तो यहाँ पे दोस्तों हम ऐड करेंगे वो WhatsApp नंबर जिस WhatsApp नंबर पे हम मैसेजेस सेंड करना चाहते हैं, यानी कि अपने कस्टमर का, अपने पेमेंट करने वाले यूज़र का WhatsApp नंबर। और इसके नीचे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, हम इस इंस्ट्रक्शन को एक बार पढ़ लेते हैं। तो यहाँ लिखा है enter a valid WhatsApp number with country code without plus sign, example this. तो बेसिकली ये हमसे कर रहा है, कह रहा है कि हम एक वैलिड WhatsApp नंबर ऐड करें, वो भी कंट्री कोड के साथ, यानी कि जो प्लस नाइन वन इंडिया का कंट्री कोड है उसके साथ हम यूज़र का WhatsApp नंबर जो टेन डिजिट नंबर होता है इंडिया में वो WhatsApp नंबर ऐड करें। लेकिन यूजुअली आपने देखा होगा कि हम प्लस नाइन वन करके कंट्री कोड ऐड करते हैं, लेकिन वाटी चाहता है कि हम प्लस साइन रिमूव करके बिना प्लस साइन के कंट्री कोड के साथ यूज़र का WhatsApp नंबर ऐड करें। तो यहाँ पे जो रिस्पॉन्स हमें रिसीव हुआ है अपने Razorpay अकाउंट से पेमेंट डिटेल्स का Pabbly Connect में, वहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें दो रिस्पॉन्सेज रिसीव हुआ है। एंटिटी कॉन्टैक्ट में एक प्लस नाइन वन यानी कि कंट्री कोड के साथ यूज़र का WhatsApp नंबर लेकिन प्लस साइन के साथ, और दूसरा है just simple ten digit mobile number. तो दोस्तों जैसा कि हमने वाटी ने मांगा है कि हम एक कंट्री कोड के साथ WhatsApp नंबर ऐड करें लेकिन प्लस साइन से, तो अब हम एक स्टेप ऐड करेंगे यहाँ पे जिसमें कि हम इस पूरे WhatsApp नंबर में से इस प्लस साइन को रिमूव करेंगे ताकि हम वाटी को कंट्री कोड के साथ पूरा यूज़र का WhatsApp नंबर दे सके। तो यहाँ पे अपने ट्रिगर विंडो और एक्शन विंडो के बीच में हमें यहाँ पे एक प्लस साइन दिख रहा है जो कि कहता है ऐड एप्लीकेशन स्लैश स्टेप। हम क्लिक करेंगे इस ऐड एप्लीकेशन के स्टेप पे, सॉरी ऐड एप्लीकेशन की बटन पे, और यहाँ चूज ऐप्स में सर्च करेंगे नंबर फॉर्मेटर, नंबर फॉर्मेटर। तो यहाँ पे हम नंबर फॉर्मेटर का इसलिए यूज़ कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि हमारे पास यहाँ जो नंबर है वो plus sign and then country code के साथ है, जो रिस्पॉन्स हमें रिसीव हुआ Razorpay से उसमें, और हम चाहते हैं कि इसमें से प्लस साइन हम रिमूव करें, सिर्फ कंट्री कोड और यूज़र के टेन डिजिट नंबर के साथ हम नंबर में ऐड कर, रिसीव करें ताकि उसे हम वाटी में ऐड कर सकें, क्योंकि वाटी बिना प्लस साइन के कंट्री कोड के साथ मोबाइल नंबर्स रिसीव करता है। तो यहाँ पे नंबर फॉर्मेटर पे आने के बाद हम यहाँ जाएंगे एक्शन इवेंट्स में और क्लिक करेंगे स्प्रेडशीट फॉर्मूलाज पे, एंड then connect करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे एक स्प्रेडशीट फॉर्मूला ऐड करेंगे जिसका नाम है सब्सटीट्यूट। सब्सटीट्यूट एंड then हम यहाँ पे एक बार ब्रैकेट ओपन करेंगे और मैप करेंगे यहाँ पे जो रिसीव रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था हमें कॉन्टैक्ट नंबर का, पेलोड पेमेंट एंटिटी कॉन्टैक्ट, इस नंबर का, जिस नंबर में से हम प्लस साइन रिमूव करना चाहते हैं। तो यहाँ से इस सेम नंबर को, इस सेम डेटा को हम मैप करेंगे यहाँ पे इस ब्रैकेट के अंदर। तो यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे इस ब्रैकेट के सामने और जो हमें नीचे ड्रॉप डाउन मिलेगा उसमें से हम सर्च करके सिलेक्ट कर लेंगे उस नंबर की वैल्यू को, यानी कि payload payment entity and contact. इस सेम नंबर को जिसमें से हम प्लस साइन रिमूव करना चाहते हैं, इस सेम नंबर को पहले हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। फिर हम इस नंबर को सिलेक्ट करने के बाद देंगे एक बार comma and space and then double quotes के बीच में, एक पेयर ऑफ डबल कोट्स के बीच में हम एंटर करेंगे वो साइन या वो नंबर जो हम इस पूरे नंबर में से रिमूव करना चाहते हैं। तो हम इस पूरे नंबर में से इस प्लस साइन को रिमूव करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे डबल कोट्स के बीच में एंटर करता हूँ प्लस साइन एंड then यहाँ पे डबल कोट्स के बाद कॉमा एंड स्पेस देके मैं फिर से ऐड करता हूँ एक बार एक पेयर डबल कोट्स का, जो कि इसे बताएगा, सब्सटीट्यूट के फॉर्मूले को बताएगा कि इस नंबर में से हम इस प्लस साइन को रिमूव करना चाहते हैं और इस प्लस साइन को रिप्लेस करना चाहते हैं एक ब्लैंक वैल्यू के साथ, यानी कि इस प्लस साइन को रिमूव करके हम कोई और नंबर या फिर कोई और सिंबल यहाँ पे ऐड नहीं करना चाहते। तो यहाँ पे इस फॉर्मूले को, सब्सटीट्यूट के फॉर्मूले को ऐड करने के बाद हम यहाँ इस करते हैं ब्रैकेट को क्लोज, जिसमें कि हमने सबसे पहले मैप किया वो नंबर जिसमें से हमें प्लस साइन रिमूव करना था। Then comma करके हमने इस फॉर्मूले को बताया कि हम प्लस साइन को रिमूव करना चाहते हैं, प्लस सिंबल को रिमूव करना चाहते हैं इस पूरे नंबर से, और इसे रिप्लेस करना चाहते हैं एक ब्लैंक वैल्यू के साथ, यानी कि इसे हटा के हम कोई भी वैल्यू ऐड करना नहीं चाहते। तो अपना स्प्रेडशीट फॉर्मूला लगाने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे save and send test request पे। और दोस्तों save and send test request पे क्लिक करते ही हम यहाँ रिस्पॉन्स रिसीव्ड में देख सकते हैं कि हमें यहाँ पे यूज़र का WhatsApp number as it is मिल गया है जैसा कि हम चाहते थे, वो भी बिना प्लस साइन के, यानी कि यहाँ पे हमारे पास है यूज़र का कंट्री कोड और 10 डिजिट का WhatsApp नंबर बिना प्लस साइन के। वैसे ही जैसे हमने वाटी ने रिक्वायर्ड किया था, वैसे कि हमने वाटी ने हमसे जिस फॉर्मेट में WhatsApp नंबर मांगा था। तो यहाँ से इस सेम WhatsApp नंबर को, इस सेम डेटा से सेम वैल्यू को हम मैप करेंगे यहाँ पे अपने WhatsApp नंबर की फील्ड पे। तो यहाँ पे मैपिंग सिंपली वैसे ही करेंगे जैसे हम यूजुअली करते हैं, लेकिन क्योंकि हमने इस वाटी अकाउंट की जो हमारी एक्शन विंडो है इसके पहले एक नया डाटा, एक नया रिस्पॉन्स ऐड किया है, इसलिए हम एक बार फिर से क्लिक करते हैं यहाँ कनेक्टेड की बटन पे।
And then choose existing connections में से क्लिक करते हैं सेव पे, ताकि जो हमने अभी अभी अपना वाटी अकाउंट एक्सेस टोकन और एपीआई एंड पॉइंट के साथ कनेक्ट किया था उस सेम अकाउंट को हमने फिर से कनेक्ट कर लिया है, ताकि ये जो सेम रिस्पॉन्स अभी अभी हमने ऐड किया एक न्यू रिस्पॉन्स अपनी एक्शन विंडो ऐड करने के बाद उसे हम यहाँ पे मैप कर सके। तो यहाँ WhatsApp नंबर के फील्ड पे हम सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ मिले ड्रॉप डाउन में से जो कि हमने नंबर फॉर्मेटर हमने ऐड किया था उसमें से इस WhatsApp नंबर को हम ऐड कर लेते हैं। तो बेसिकली दोस्तों वाटी हमसे बिना प्लस साइन के कंट्री कोड के साथ यूज़र का WhatsApp नंबर रिसीव करना चाहता था, हमसे यूज़र का WhatsApp नंबर मांग रहा था, तो हमने जो प्लस साइन के साथ हमें Razorpay से WhatsApp नंबर रिसीव होता है उस सेम नंबर में से नंबर फॉर्मेटर की हेल्प से एक स्प्रेडशीट फार्मूला यूज़ किया, जिसमें से हमने उस प्लस साइन को रिमूव किया एंड then उस रिमूव करने के बाद उस वैल्यू को सेम नंबर को हमने यहाँ पे WhatsApp नंबर के फील्ड पे मैप कर दिया। तो इसके बाद ये मुझसे पूछ रहा है मेरा टेम्पलेट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वाटी के थ्रू WhatsApp मैसेज सेंड करने के लिए हमें कुछ प्री डिफाइंड टेम्पलेट बना के अप्रूव कराने होते हैं। तो हमें टेम्पलेट मिलेंगे अपने WhatsApp अकाउंट के ब्रॉडकास्ट पे एंड then हम क्लिक क्लिक करेंगे टेम्पलेट मैसेज पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि मेरे पास कई सारे टेम्पलेट्स अप्रूव्ड है अपने वाटी अकाउंट पे। तो आप चाहे तो यहाँ पे न्यू टेम्पलेट मैसेज पे क्रिएट करके अपना WhatsApp मैसेज का टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, जिसे कि आपको वेरीफाई कराना होता है फेसबुक, जो कि WhatsApp की पेरेंट कंपनी है, उससे। तो अपना मैसेज टेम्पलेट वेरीफाई कराने के बाद आपके उस टेम्पलेट के आगे अप्रूव्ड ऐसा कुछ स्टेटस आ जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास एक मैसेज टेम्पलेट मैंने ऑलरेडी अप्रूव करा लिया है इस वीडियो के लिए, तो मैं यहाँ पे उसको करता हूँ व्यू। तो इस टेम्पलेट का नाम है पेमेंट अंडरस्कोर कन्फर्मेशन, इसकी category alert type and then इसका लैंग्वेज है इंग्लिश यूएस। इसके बाद हमें वाटी कुछ हेडर ऑप्शन ऑप्शंस देता है, जिसमें कि हम चाहे तो कोई इमेज, कोई वीडियो या फिर कोई डॉक्यूमेंट ऐड कर सकते हैं इस मैसेज टेम्पलेट के साथ। और यह मेरे मैसेज की बॉडी जो कहती है ऑर्डर कंफर्म हेलो, और उसके बाद यहाँ डबल कर्ली ब्रैकेट्स के एक पेयर में लिखा हुआ है नेम। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो नेम लिखा हुआ है डबल कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर, ये एक वेरिएबल है। सीधे शब्दों में कहा जाए तो ये वेरिएबल एक बदलने वाली वैल्यू है। तो हम जब एक टेम्पलेट वेरीफाई कराते हैं, एक टेम्पलेट अप्रूव कराते हैं फेसबुक से, तो हमें जो बाकी का मैसेज है हमारा वो तो एज इट इज़ रहता है, लेकिन कुछ वेरिएबल्स हम इस टेम्पलेट में ऐड कर सकते हैं जो कि बदलने वाली वैल्यूज़ होती है, जिसे हम चाहे तो बाद में बदल भी सकते हैं। ये कैसे बदलेंगे ये हम देखेंगे इस वीडियो में आगे में आगे पहले हम देख लेते हैं पूरा टेम्पलेट क्या कह रहा है, इस टेम्पलेट का मैसेज क्या है। तो ये हमसे कहता है ऑर्डर कंफर्म, हेलो, पेमेंट करने वाले यूजर का name, thank you for shopping with us, your order of product name is confirmed, we will confirm the exact date of delivery as soon as your order is shipped, sit back and relax while we have this delivered to you, happy shopping. And then company का नेम एक वेरिएबल फिर से।
तो यहाँ पे हमने देखा कि हमारा टेम्पलेट का जो मैसेज है यहाँ पे हमने ऑलरेडी अप्रूव करा लिया है अपने वाटी अकाउंट पे फेसबुक से। तो इस सेम टेम्पलेट को जो कि जिसका नाम है पेमेंट कंफर्मेशन, इस सेम टेम्पलेट को मैं सिलेक्ट करता हूँ अपने Pabbly Connect अकाउंट से। सिंपली इस टेम्पलेट पे मैं क्लिक करूँगा ड्रॉप डाउन पे और इसमें से इस जो टेम्पलेट का नाम है पेमेंट कंफर्मेशन, इसे सेलेक्ट कर लूँगा। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास वो सभी टेम्पलेट्स है जो मेरे वाटी अकाउंट पे ऑलरेडी मैंने ऐड कर रखे हैं, ऑलरेडी अप्रूव कर रखे हैं। तो यहाँ से मैं इस अपने Pabbly Connect अकाउंट पे सिलेक्ट करता हूँ ये टेम्पलेट पेमेंट कंफर्मेशन का एंड then ये मुझसे पूछ रहा है ब्रॉडकास्ट नेम। तो यहाँ पे मैं इस ब्रॉडकास्ट को नेम दे देता हूँ personalise T shirts, personalise T shirts order. तो मैंने इस WhatsApp अपने WhatsApp मैसेजेस को जो ब्रॉडकास्ट का जो नेम है उसे नाम दिया है पर्सनलाइज टी शर्ट्स ऑर्डर। आप चाहे तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस ब्रॉडकास्ट को कुछ और नाम अपने अपने हिसाब से दे सकते हैं। इसके बाद ये लास्ट में मुझसे पूछ रहा है कस्टम पैरामीटर्स। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं अपने वाटी अकाउंट के टेम्पलेट पे जो टेम्पलेट अपने अप्रूव कराया है, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हमने कुछ वेरिएबल्स ऐड किए हैं। तो कस्टम पैरामीटर्स के जो हमारी फील्ड है अपने Pabbly Connect अकाउंट पे, इस फील्ड में हम यहाँ वाटी को बताएंगे कि हम इन वेरिएबल्स को बदल के कौन सी वैल्यू या कौन सा टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला वेरिएबल है जिसका नाम है नेम। तो हम चाहते हैं कि इस नेम की वैल्यू को बदल के हम जो कस्टमर का नेम है यानी कि जो पेमेंट करने वाले यूज़र का नेम है उसका नेम आ जाए। तो हम जाएंगे अपने Pabbly Connect अकाउंट पे एंड then custom parameters के नीचे हमें यहाँ पे एक टैग दिखाई देता है ब्रैकेट्स के अंदर। हम करते हैं इस टैग को यहाँ से कॉपी एंड then इसे करते हैं यहाँ पेस्ट। इसे एक बार क्लियर कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो टैग है ये बहुत ही सिंपल सा टैग है दोस्तों, इसमें डरने घबराने की कोई बात नहीं है, बिल्कुल भी ज़्यादा टेक्निकल चीज़ नहीं है ये। तो यहाँ पे ये टैग हमसे पूछ रहा है नेम। तो नेम के सामने जो हमारे पास डबल कोट्स है उसके अंदर हम क्लिक करेंगे और देंगे यहाँ पे बताएंगे इस वेरिएबल का नाम। तो हमारे इस टेम्पलेट में इस वेरिएबल का फर्स्ट वेरिएबल का वेरिएबल का जो नाम है वो है N A M E name. तो इस सेम वेरिएबल के नेम को हम यहाँ पे ऐड करते हैं कि हमारा फर्स्ट वेरिएबल का नाम है, इसे बताते हैं फर्स्ट वेरिएबल का नाम है नेम। एंड then हम यहाँ पे इसकी वैल्यू, इस नेम का जो वेरिएबल है इसे बदल के हम चाहते हैं कि पेमेंट करने वाले यूज़र का नाम आ जाए इस मैसेज में, जैसा कि आपने एग्जाम्पल में देखा। तो वैल्यू की जगह पे इन डबल ब्रैकेट्स के बीच में हम मैप कर लेंगे पेमेंट करने वाले यूज़र की वैल्यू। तो उसके लिए हम यहाँ सिंपली डबल कोट्स के बीच में क्लिक करेंगे एंड then नीचे ड्रॉप डाउन में से हम सर्च करेंगे उस पेमेंट करने वाले यूज़र के नेम को। तो यहाँ पे नेम है नितिन शर्मा। जैसे कि आपको याद होगा कि टेस्ट पेमेंट हमने जो Razorpay अकाउंट पे की थी अपनी, वो नितिन शर्मा उस यूज़र के नेम की थी। तो यहाँ से हमने सेम नेम जो रिस्पॉन्स हमें रिसीव हुआ था अपने Razorpay अकाउंट से Pabbly Connect में, इस सेम नेम को, इस सेम डेटा को हमने मैप कर दिया है यहाँ पे नेम के वेरिएबल की जगह।
इसके बाद अपने नेम के वेरिएबल के बाद मेरे पास यहाँ पे एक और वेरिएबल है जिसका नाम है प्रोडक्ट नेम। तो मेरे इस वेरिएबल का सेकंड वेरिएबल का नाम है प्रोडक्ट नेम। तो यहाँ पे कस्टम पैरामीटर्स के फील्ड पे जो मेरा एक वेरिएबल खत्म हुआ है यहाँ पे, इसके बाद मैं देता हूँ कॉमा स्पेस, फिर से एक बार इस टैग को पेस्ट करता हूँ, इसे क्लियर करता हूँ और यहाँ पे इस नेम के डबल कोट्स के आगे बताता हूँ इसको मेरे सेकंड वेरिएबल का नाम जो कि है प्रोडक्ट अंडरस्कोर नेम, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं प्रोडक्ट अंडरस्कोर नेम। तो यहाँ पे प्रोडक्ट अंडरस्कोर नेम, यहाँ पे मैंने बता दिया है Pabbly Connect को कि मेरे सेकंड वेरिएबल का जो नाम है वो है प्रोडक्ट अंडरस्कोर नेम, और इस वेरिएबल को बदल के जो मैं वैल्यू, जो मैं टेक्स्ट ऐड करना चाहता हूँ वो है पर्सनलाइज्ड टी शर्ट्स। तो यहाँ पे मैंने जो मेरा सेकंड वेरिएबल था इस मैसेज का जो कि था प्रोडक्ट नेम का, उसे बदल के मैंने Pabbly Connect को बता दिया है कि यहाँ पे प्रोडक्ट नेम के वेरिएबल को रिप्लेस करके हम वैल्यू ऐड करना चाहते हैं पर्सनलाइज्ड टी शर्ट्स की, यानी कि इस टेम्पलेट में हम चाहते हैं कि योर ऑर्डर ऑफ और प्रोडक्ट नेम की जगह आ जाए personalised T shirts is confirmed. इसके बाद हमारा थर्ड, इस टेम्पलेट का थर्ड और आखिरी वेरिएबल है जो है कंपनी नेम। तो अब हम आखिरी इस थर्ड वेरिएबल को भी चेंज करते हैं, इसकी भी वैल्यू ऐड करते हैं। तो सिंपली हम एक और बार इस टैग के बाद कॉमा एंड स्पेस देंगे, वापस इस टैग को पेस्ट करेंगे, इसे करते हैं एक बार फिर से क्लियर, एंड then name में, वेरिएबल नेम में हम ऐड करते हैं अपने वेरिएबल का नाम जो कि है कंपनी नेम। तो हम यहाँ ऐड करते हैं कंपनी अंडरस्कोर नेम, वो same name, sorry just a second, company underscore name. तो यहाँ पे सेम नेम जो हमारे आखिरी वेरिएबल का है यहाँ पे, एंड then हम चाहते हैं कि इस नेम को रिप्लेस करूँ मैं अपने कंपनी के नाम से। तो आप चाहे तो यहाँ पे अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपना नेम ऐड कर सकते हैं। मैं ऐड करता हूँ Pabbly. तो यहाँ पे दोस्तों कस्टम पैरामीटर्स में जो हमने अपने वाटी अकाउंट पे वेरिएबल्स ऐड किए थे मैसेज अप्रूव कराने से पहले, उनको रिप्लेस करके यानी कि उनको बदल के जो टैग, जो टेक्स्ट हम ऐड करना चाहते हैं वो हमने टेक्स्ट ऐड किया है अपने Pabbly Connect अकाउंट पे, जिसमें कि हम चाहते हैं कि जो वेरिएबल का नाम था नेम उसके जगह आ जाए पेमेंट करने वाले यूज़र का नेम, जो कि वेरिएबल था प्रोडक्ट नेम नाम का उसके जगह आ जाए प्रोडक्ट का नाम जो कि है पर्सनलाइज्ड टी शर्ट्स हमारे इस एग्जाम्पल के लिए, और जो वेरिएबल था कंपनी नेम उसके जगह आ जाए Pabbly हमारी कंपनी का नाम। तो मेरे इस टेम्पलेट में दोस्तों मैंने सिर्फ तीन वेरिएबल्स ऐड किए हैं। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इससे ज़्यादा या कम भी वेरिएबल्स ऐड कर सकते हैं, जैसा भी आप कस्टमाइज मैसेज अपने यूज़र को, अपने पेमेंट करने वाले कस्टमर को सेंड करना चाहें। तो अपने कस्टम पैरामीटर्स ऐड करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ save and send test request पे।
और save and send test request पे क्लिक करते ही यहाँ पे मुझे एक रिस्पॉन्स रिसीव होता है जो कि मुझे बताता है कि इस नंबर पे जो हमने यहाँ पे मैप किया था, ऐड किया था, यानी कि पेमेंट करने वाले यूज़र के नंबर पे एक WhatsApp मैसेज हमने सक्सेसफुली सेंड कर लिया है। तो चलिए चलते हैं इस नंबर के WhatsApp अकाउंट पे और वही चल के देखते हैं दोस्तों कि क्या सच में हमें वहाँ पे कोई WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है या नहीं, वो भी उस टेम्पलेट के साथ जो हम टेम्पलेट हमने अपने वाटी अकाउंट से सिलेक्ट किया था Pabbly Connect में। तो चलिए चलते हैं अपने उस WhatsApp नंबर के WhatsApp अकाउंट पे। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें उस नंबर के WhatsApp अकाउंट पे एक मैसेज एकदम इंस्टेंटली, एकदम रियल टाइम में रिसीव हो गया है, जो कहता है order confirmed, hello Nitin Sharma, यानी कि पेमेंट करने वाले यूज़र का नाम जो कि हमने यहाँ पे मैप किया था और सेम नेम हमें रिस्पॉन्स में रिसीव हुआ था Razorpay से Pabbly Connect आने वाले रिस्पॉन्स में, जिसमें कि हमने पेमेंट करने वाले यूज़र का नाम था नितिन शर्मा। तो सेम नेम पे हमने WhatsApp मैसेज सेंड किया है, thank you for shopping with us, your order of personalised T shirts, यानी कि सेम प्रोडक्ट नेम जो हमने कस्टम पैरामीटर्स में यहाँ पे कस्टम प्रोडक्ट नेम का जो हमारा वेरिएबल था उसकी जगह ऐड किया था पर्सनलाइज्ड टी शर्ट्स, तो सेम टाइटल आ गया है प्रोडक्ट का नाम हमारे WhatsApp मैसेज में, is confirmed, we will confirm the exact date of delivery as soon as your order is shipped, sit back and relax, we have this delivered to you, happy shopping and Pabbly. Pabbly यानी कि दोस्तों सेम मेरी कंपनी का नाम जो कि मैंने सेम वेरिएबल्स के टैग के वेरिएबल कंपनी नेम के वेरिएबल के आगे ऐड की थी अपने कंपनी का नाम Pabbly, same name same company name. तो दोस्तों इस WhatsApp मैसेज को रिसीव करते ही हम ये देख चुके हैं कि जो हमने पूरा प्रोसेस, ये जो पूरा हमने Automation काम किया था, ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो एक बार इस Automation को एकदम रियल टाइम में टेस्ट करके देखते हैं दोस्तों कि क्या सच में Automation इसी तरीके से काम करता है, जिसमें कि हम अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे कोई यूज़र, कोई कस्टमर पेमेंट करेगा और ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में उसके मेंशन किए गए नंबर पर उस यूज़र को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा। तो चलिए इसे एक बार टेस्ट करते हैं। हम आते हैं अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे, इसे करते हैं एक बार रिफ्रेश और यहाँ पे ऐड करते हैं एक न्यू कस्टमर की डिटेल्स और देखते हैं कि क्या हमें तब एक WhatsApp मैसेज रिसीव होता है उस कस्टमर के फ़ोन नंबर पे। तो यहाँ पे मैंने एक यूज़र की डिटेल्स ऐड कर दी है जिसका नाम है शिवम खरे, ये उसका ईमेल एड्रेस, उसका phone number, address, pin code और उसका टोटल अमाउंट। हम यहाँ अब हम यहाँ पे इस टेस्ट पेमेंट को करते हैं सबमिट और करते हैं अपने Razorpay पेज के पेमेंट पेज पे एक payment. Test card details again, Shivam, CVV and pay, success.
तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हमने अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे एक सक्सेसफुल पेमेंट सबमिट कर दिया है, यानी कि हमने अपने हमें हमारे Razorpay के पेमेंट पेज पे एक पेमेंट सक्सेसफुली रिसीव हो गया है। तो चलिए चलते हैं इस पेमेंट करने वाला जो यूज़र था जिसकी डिटेल्स हमने अभी अभी एंटर की थी उसके मेंशन किए गए फ़ोन नंबर के WhatsApp अकाउंट पे, और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या सच में ये जो Automation हमने सेटअप किया है ये कुछ इस तरीके से काम करता है कि यहाँ पेमेंट होने पर ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में उससे वहाँ पे WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाए। तो यहाँ पे हमारे पास ओपन है उस यूज़र का WhatsApp अकाउंट। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास एक मैसेज रिसीव हुआ है जो कहता है order confirm, hello Shivam Khare, यानी कि पेमेंट करने वाले यूज़र का name, thank you for shopping with us, your order of personalised T shirt is confirmed, we will confirm the exact date of delivery as soon as your order is shipped, sit back and relax, we have while we have this delivered to you, happy shopping Pabbly. तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों कि अभी अभी हमने एकदम रियल टाइम पे एकदम इंस्टेंटली अपने Razorpay पेज पे, Razorpay के पेमेंट पेज पे पेमेंट होने पर पेमेंट करने वाले यूज़र को ऑटोमेटिकली एक WhatsApp मैसेज सेंड कर दिया इस Automation की हेल्प से। तो चलिए एक बार Pabbly Connect पे आते हैं और यहाँ एकदम ब्रीफ में समझते हैं कि ये पूरा Automation, ये पूरा प्रोसेस हमने कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हम आए अपने Pabbly Connect अकाउंट पे और वहाँ से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हमने Pabbly Connect और Razorpay इन दोनों को आपस में लिंक किया, आपस में कनेक्ट किया। उसके बाद हम गए अपने Razorpay अकाउंट के पेमेंट पेज पे, जहाँ पे हमने एक टेस्ट पेमेंट क्रिएट की ताकि उस पेमेंट का जो डेटा है, उसका जो डिटेल्स है, उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। उसके बाद जो हमें मोबाइल नंबर उस रिस्पॉन्स से Razorpay से Pabbly Connect में आने वाले रिस्पॉन्स में कलेक्ट हुआ था, रिसीव हुआ था, उस नंबर में प्लस साइन था विद कंट्री कोड और यूज़र का फ़ोन नंबर, जिसमें से हमें प्लस साइन को रिमूव करना था। तो फिर हमने यूज़ किया नंबर फॉर्मेटर में एक स्प्रेडशीट फार्मूला का जिसका नाम है सब्सटीट्यूट, जिसकी हेल्प से हमने उस पूरे पूरे मोबाइल नंबर में से प्लस साइन को रिमूव किया ताकि उस नंबर को हम अपने आखिरी स्टेप में वाटी के WhatsApp नंबर वाली फील्ड पे मैप कर सके और पेमेंट करने वाले यूज़र को सक्सेसफुली वाटी के थ्रू WhatsApp मैसेज सेंड कर सके। सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पर क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसी कुछ Automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly हिन्दी को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, thank you.